हेलो गाईज, असलाम यकूम, hope you all are good आज मैं आपको गाइड करूँगी कि मुबाइल पे फाइवर अप को किस तरह से इस्तमान करना फर्स्ट अफ वाल तो जिनके पास फाइवर अप नहीं है वो प्ले स्टोर से जाएं और यहां पे फाइवर अप लिखते फर्स्ट ऑप्शन आया का जो फाइवर अप का, यहां से इसको डाउन्लोड कर लें, मैं पास अल्रेडी दाउनलोड इड है, इसलिए मैं इसे ओपन कर लूँगी ओपन करने के बाद इस तरह से एक पेज ओपन होगा फिर्स्ट हमारे पास होम टैब है होम टैब में यह हमारे पास गिवन चीज़े हैं सेलर, रिस्पॉन्स टाइम, हमारा परसनल बैलन्स और अर्निंग देन इन बोक्स ओपन हो जाएगा जहां पर आप अपने मैसेज़ रिसीब कर सकते हैं उसके बाद थर्ड ऑप्शन है मैनिज सेल, जहां पर आपने अपने कम्प्लीट जितने ओडर किया और कैंसल रिकिया हैं, उनकी डिटेल आजएगी देन है नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन में आपको जितने भी मैसेज रिसीव हो है देन उसके बाद है प्रोफाइल, प्रोफाइल में यह हमारे पस सारी चीज़ें वैलिबल है फरस्ट और आपने सालर मोड रखना है पहला आपके पास ऑप्शन है अर्णिंग का इसमें आपकी सारी अर्णिंग डिटेल आजएगी जो भी आपने अर्णिंग की है नेक्स्ट है बायर रिक्वेस्ट, इसमें सारी बायर रिक्वेस्ट अवैलिबल होंगी जैसा कि आप देख सकते हैं इसके बाद आप नेक्स्ट क्लिक करेंगे ओफर टेंपलेट्स, इसमें आप अड़ न्यू करके अपनी जितनी भी गिग्स है उनके लिए टेंपलेट्स को सेव कर सकते हैं इसके बाद है Share My Gig, यहां से आप अपनी किसी भी गिग को उठाके, अपनी किसी भी फ्रेंड को यहां अपनी किसी भी सोशल आप पे शियर कर सकते हैं, जैसे के यहां option आ रहा है, इसके बाद है My Gig, इसमें हम अपनी सारी गिग को देख सकते हैं, जैसे के आपको नसर आ रही हैं, यहां से हमने इन सब को Active देखना है, यहां से आपके वेरी टाइट उपर थ्री कॉर्णर पर बने हुए हैं, वहां से आप इनको Active देख सकते हैं, My Profile पर क्लिक करेंगे तो आपकी सारी information आजएगी यूजर की, यानि के आपके कब से member हैं, आपकी recent delivery के हैं, last active कब से हैं, all that, Then उसके बाद है, online status जो आपने on रखना है, payments पर जाएंगे तो आपकी currency जो है, जिसमें आपको amount आड़ी और personal balance हो हो जाएगा, invite friends है, आप अपनी किसी भी friend को invite कर सकते हैं, किसी भी app पर, Then उसके बाद sport का option है, इसमें आप help and education से आपको इसकी detail मिल सकती है, कि आपने आपको use कैसे करना है, उसके बाद leave feedback, आप happy हैं, confused जाए हैं और unhappy हैं, यहाँ से आपने feedback देना है, forum है, इसमें flavor app की detail मिलेगी आपको, Then blog, यह हो गया sport so these are all the things available यह साइटिंग में जाएंगे notification आजाएंगी push notification, email notification यह सारी आपने active रखने है email notification then उसके बाद है security इसमें आपकी device किस किसमे on है आपने Fiverr app को किया वे term of services के आपको क्या क्या सर्विसेज की terms available है key terms इसकी सारी sellers की basics क्या है then है privacy policy Fiverr account की privacy policy क्या होती है इसकी सारी details है इसको आप मस्ट रेट कीजेगा ताके आपसे कोई mistake ना हो then है out of office mode इसको जब आप on कर लेंगे तो आप unactive show होंगे इसके हमने reason देने होते हैं कि I am overbooked here return date आपकी कब तक है इसलिए अगर आप में इसको on नहीं करना तो आप इसको active रहने दीजिए then setting में जाके आपके आपके आपस languages आजाएंगी English, German, Spanish, French, Dutch और Italian इसारी languages available है इन सब में आप अपने Fiverr account को यूज़ कर सकते हैं last पर हम अरपस logout को option है अगर आपने अपने account को बन करना है तो यहां से logout कर सकते हैं और यह हम basic अपने my profile पे आगए हैं hope you like the video, please subscribe और आपने पना हैं